हे गाईज वेलकम बैक टू माई योटूब चैनल दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको कमपेरिजन करके बताने वाला हूँ फ्लिपकाट स्मार्ट बाई वर्सेस बिल्ट स्किल प्रो पेंटिंग इस्प्रेगन का और बताऊंगा कि दोनों में आपको किसमे ज्यादा फीचर स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है सारा कुछ आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ तो हे गाईज मेरा नाम है अनीस एंड यू आर वाचिंग सोलंकी जी टेकनिकल तो दोफ्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक चोटा सरी क्विफ्ट है अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आये तो प्लिफ लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर दीजेग क्योंकि इससे मेरे अपकमिंग वीडियो का नौडिफिकेशन आप तक पहुंसता रहेगा और साथी साथ अगर आपको बिल्टी स्किल प्रो इस्प्रेगन या फ्लिप काट स्मार्ट बाय इस्प्रेगन लेना होगा तो इसका बाइंग लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्श आता हूं मोटर तो सबसे पहले बिल्टी स्किल प्रो में देखते हैं तो दोस्तों बिल्टी स्किल प्रो में आप देख सकते हैं इसमें आपको 750 वाट का मोटर मिल जाता है जी हां 750 वाट का मोटर आपको बिल्टी स्किल प्रो में दिया गया है वहीं हम बात करें फ्लिप का type का जी हाँ दोफ्तों की motor aluminium है कि copper है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप flip-cut smart buy का देखे तो इसमें भी आपको copper motor दिया गया है वहीं build skill pro की बात करें तो इसमें भी आपको copper motor दिया गया है तो दोनों में ही आपको सिर्फ एक नोजल दिया गया है जो कि आपको Masin में यहां पर दिखाई दे रहा होगा लेकिन दोस्तों pan स्मार्ट बाइ में इसमें तो नोजल दिया गया है ये वी Copper कहें लेकिन दोस्तों दोस्तों देखिए तीन एक्स्त्रनोजल को मिलने को मिलता है Flipkart Smart Buy में और Built Skill Pro में आकेवल आपको एक ही nozzle दिया गया है तो इस मामले में Flipkart Smart Buy को ज़्यादा आपको advantage देना पड़ेगा अब हम बात करते हैं चौथे हमारे comparison के बारे में जो की है paint का container जो यह paint भणने का container है उसकी बात करें तो Flipkart Smart Buy में आपको 900 ml का आपको container मिल जाता है 900 ml का ठीक है वहीं हम Built Skill Pro की बात करें तो Built Skill Pro में आपको मिल जाता है 800 ml का मैं आपको दिखा देता हूं 800 ml का यह देखे इसमें minimum आपको 200 ml और maximum आपको 800 ml दिया गया है और वहीं Flipkart में आपको 300 ml से 900 ml तक दिया गया है तो अगर हम container size की बात करें तो Flipkart Smart Buy का ज्यादा बहतर है लेकिन हम वहीं अगर इसके quality की बात करें container का तो दोनों मेरे को average लगा जी हां दोस्तों दोनों मेरे को average लगा तो Flipkart में ज्यादा आपको advantage मिल जाता है क्योंकि उसमें 100 ml आपको ज्यादा color आपको मिल जाएगा अब हम पाचवे comparison में दोनों कहीं आपको थोड़ा सा painting demo करके आपको बता देता हूं ताकि आपको थोड़ा idea हो सके कि दोनों कैसा flow करता है paint को ठीक है तो थोड़ा सा आपको छोटा सा आपको एक painting demo दिखा दे रहा हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं try करन तो अब मैं आपको यूज करके दिखाने वाला हूं flip cut smart by का जो इस प्रेगन है अब मैं आपको इससे painting करके दिखाता हूं अब हम six number में जो comparison है वो है इसका noise और sound तो चलिए सबसे पहले इसका noise और sound को हम test करके देखते हैं फिर मैं आपको बताता हूं कि दोनों में sound और noise कि इसमें ज्यादा है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं sound और noise कि अगर हम बात करें तो मेरे को थोड़ा सा built skill pro में ज्यादा लगा compare करेंगे flip card smart buy से थोड़ा ज्यादा लगा आप बताईए का comment में कि आपको दोनों का sound में थोड़ा सा फर्क लगा कि नहीं लगा ठीक है मेरे को थोड़ा सा built skill pro का ज्यादा लगा तो उसमें 750 watt का motor है तो में भी उसका power ज्याद ज्यादा आ रहा होगा बट हलक असा ज्यादा लगा ठीक है तो इस मामला में sound और noise के मामला में flip card smart buy थोड़ा कम produce करते हैं अब हम बात करते हैं हमारे 7th number comparison में जो की है jog will तो दोस्तों jog will हम बात करें दोनों में ही आपको available मिल जाता है यह देखिए jog will यह jog will और यह jog will दोनों में ही आपको available मिल जाता है built skill pro में भी मिल जाता है और flip card smart buy में भी आपको मिल जाता है दोनों में ही आपको jog will दिया गया है लेकिन jog will की quality की बात करें तो built skill pro का jog will का quality काफी अच्छा है और jog will जो vip card smart buy मैं में है इसका quality मेरे को थोड़ा decent लगा, average लगा, तो jog wheel के quality के मामले में आपको built skill pro better मिलेगा, अब हम बात करते हैं इसके warranty के बारे में कि किस में आपको कितने month का या कितने year का warranty दिया गया है, तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बताता हूं built skill pro का, built skill pro में आपको 6 month का warranty मिल जाता है, अगर ये machine को कुछ भी हो जाता है, तो आपको इसको send करना पड़ेगा, अपने पैसे से send करना पड़ेगा, जो भी इसका drift है, इसका service center में, then वो लोग आपको इसको return send कर देंगे, लेकिन एक तरप का जो sending का पैसा है, वो आपको देना पड़ेगा, वहीं flip card smart buy की बात करें, तो इसमें आपको किसी भी प्रकार का warranty नहीं मिलता है, आप इसको repair करवा सकते है, flip card smart buy के toll free number में जाकर, but उसमें जो भी charges रहेगा, आपको देना पड़ेगा, ठीक है क्योंकि इसमें किसी भी टाइप का warranty आपको नहीं मिलता, और इसमें आपको 6 month का warranty मिल जाता है, but send आपको एक तरब का पैसा आपको देना पड़ेगा, तो यह रहा इसका warranty, अब हम next comparison करते हैं इसके price के बारे में, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप built skill pro लेना चाहते हैं, या flip card smart buy लेना चाहते हैं, तो दोनों का ही buying link description में दे दिया हूँ, आप description में जाकर इ इस type का offer आपको मिल रहा है, वहीं हम flip card smart buy की बात करें, तो यह आपको 1500-1700 के बीच में यह आपको देखने को मिल जाएगा, आपको लेना होगा, तो दोनों कही लिंक आपको दे दिया हूँ, तो दोस्तों आज का जो comparison है, मैंने आपको सारा comparison दोनों के बीच में जो जो है, वो मैंने आपको करके बता दिया है, अगर आपको कोई इसके regarding question हो, या query हो, या इससे regarding और भी कोई information चाहिए हो, तो आप comment करके मेरे को पूछ सकते हैं, और सांती सांत Instagram में भी follow कर सकते हैं, तो आज का वीडियो बस यही था, अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया आइकन को आल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का रोजाना वीडियो लाता रहता हूं, तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, बाई बाई, टेक क्यार